गुड मॉर्निंग एवरीवन। समय कम है और इन्फॉर्मेशन बहुत सारे हैं, तो एक एक करके सारे इन्फॉर्मेशन पे डिस्कशन करेंगे। मेरा नाम Dr Manish jaiswal है और लास्ट कुछ दिनों से मैंने ऑब्जर्व किया है कि चैनल को जितने लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया उससे ज़्यादा अनसब्सक्राइब किया है, बट एनीवे डजेंट मैटर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे NEET 2021 की जो काउंसलिंग चल रही है उसके मॉपअप राउंड के बारे में छत्तीसगढ़ के। साथ ही साथ में हम लोग बात करने वाले हैं NEET 2022 जो सेवनटीन्थ जुलाई को होने वाला है, 17 जुलाई ये डेट जिसके लिए रजिस्ट्रेशन, अ, एक्सपेक्टेड है कि सेकेंड अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा। ये में भी ये थोड़ा डिले हो, हालांकि इसमें भी हमारे पास काफ़ी टाइम है, ये बहुत फास्ट होने वाला है। मतलब कल थर्टी फर्स्ट मार्च को दो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन देखने को मिले, एक तो CG NEET mop up round के काउंसलिंग के बारे में और दूसरा NEET 2022 के एग्जाम के बारे में। तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट बात हम बात करेंगे कि जो बच्चे NEET 2022 के एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं, दैट मीन्स वो सभी बच्चे, अ, जिनका ट्वेल्थ का एग्ज़ाम हो चुका है, like for example Chhattisgarh board के बच्चे हिंदी मीडियम हो या इंग्लिश मीडियम हो, ये 2022 में अपीयर होने वाले हैं। साथ में वो सभी बच्चे जिन्होंने ड्रॉप लिया हुआ था और किसी कारण से उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है दिस ईयर, तो वो भी जो 2022 के एग्ज़ाम में अपीयर होने वाले हैं। और एक बात करेंगे कि NEET 2023 जो एक साल नेक्स्ट ईयर होने वाला है उसके प्रिपरेशन के बारे में। तो वन बाय वन हम लोग डिस्कशन ले लेते हैं। तो सबसे पहले, अ, NEET 2022 की प्रिपरेशन कर रहे बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट मैसेज है, क्योंकि अभी भी तकरीबन थ्री एंड हाफ मंथ बचा हुआ है, साढ़े तीन महीने बचे हुए हैं, तो बहुत कुछ किया जा सकता है इस साढ़े तीन महीने के ड्यूरेशन में, बहुत अच्छी प्रिपरेशन की जा सकती है। तो हमने जो क्रैश कोर्स के बारे में आपसे कहा कि जो क्रैश कोर्स नहीं कहना चाहिए, एक तरह से कैप्सूल कोर्स या लाइक है ना, क्योंकि रेगुलर कोर्स अगर आठ महीने साढ़े आठ महीने का होता है तो ये जो हमारे पास है साढ़े तीन महीने का समय है, जिसमें हम इस साढ़े तीन महीने में थ्री एंड हाफ मंथ में बहुत अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इंस्टीट्यूट से ही आपको प्रॉपर स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा according to the crash course, ठीक है, जो कि आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए डेली प्रैक्टिस पेपर्स होते हैं, आपको कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए एग्जाम, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएंगी। साथ ही साथ आपको टेस्ट मिलेगा, ठीक है, आपके डाउट या डिस्कशन के लिए आपको टाइम मिलेगा। जो आपकी क्लासेस होंगी मिनिमम सिक्स आवर पर डे, और ये क्लासेस आपकी डेली होंगी, प्रतिदिन क्लासेस होंगी। और सब्जेक्ट है आपका physics plus chemistry plus biology. Expert faculty पढ़ाती है, बायोलॉजी मैं खुद पढ़ाता हूँ, फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए बहुत अच्छी फैकल्टीज आपको टीच करेगी। अगर आप इंडिविजुअल किसी सब्जेक्ट में अपने आप को वीक फील करते हैं, लाइक फॉर एग्जांपल कि आपका फिजिक्स वीक है या केमिस्ट्री या बायोलॉजी, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इंडिविजुअल सब्जेक्ट में भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये बहुत बेनिफिशियल होगा उन बच्चों के लिए इवन जो NEET 2023 का तैयारी करना चाहते हैं, प्रिपरेशन करना चाहते हैं, लेकिन वो अभी के टाइम को भी प्रॉपर यूटिलाइज करना चाहते हैं। तो ये जो साढ़े तीन महीने का समय है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्रूशियल टाइम है सभी बच्चों के लिए जो अभी अपीयर कर रहे हैं, जिन्होंने प्रिपरेशन किया हुआ था, किसी कारण से उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, या मोस्ट इंपॉर्टेंटली उनके लिए जो आगे प्रॉपर प्रिपरेशन करना चाहते हैं।
ठीक है, तो आपको ये ध्यान देना है। और इसके साथ ही मैंने कहा कि NEET 2023 के प्रिपरेशन के लिए भी बैचेज स्टार्ट हो गई हैं। ठीक है, NEET 2023 के प्रिपरेशन के लिए बैचेज स्टार्ट हो गई हैं। तो ये लॉन्ग टर्म बैच होता है, अप्रॉक्सीमेट वन ईयर का कोर्स होता है और इसमें आपको वो सारी फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है, like for example study material हो गया, टेस्ट हो गया, डाउट डिस्कशन हो गया, रेगुलर क्लासेस होंगी आपकी, ये सारी चीज़ें, ये इन्फॉर्मेशन मुझे आपको देना था, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ जो आ जाते हैं हम लोग मॉपअप राउंड के बारे में, तो जो छत्तीसगढ़ का जो मॉपअप राउंड है इसका भी नोटिफिकेशन कल ही थर्टी फर्स्ट मार्च को आया हुआ है, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, अब अकॉर्डिंग टू this कि एमबीबीएस में एडमिशन का जो लास्ट डेट है पाँच अप्रैल 2022 को है, पर उसमें प्रॉपर ये मेंशन नहीं किया गया है कि मॉपअप राउंड कब होगा, एग्जैक्टली कहाँ होगा, कैसे होगा और आपको डॉक्यूमेंट किस क्या-क्या लगेंगे। तो डॉक्यूमेंट की जानकारी के लिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, इसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप उससे देख लीजिए कि स्क्रूटनी के लिए और कॉलेज में एडमिशन के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। तो सेम टाइम पे आपका स्क्रूटनी भी होगा और एट द सेम टाइम आपका एडमिशन भी होगा। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। पिछले वीडियो में आप देख लीजिए, यहाँ पे हम उसको लंबा डिस्कशन नहीं करेंगे। स्क्रूटनी और एडमिशन सेम टाइम पे होगा। जो डिमांड ड्राफ्ट वगैरह लगते हैं, अब क्योंकि सेकेंड अप्रैल है सैटरडे को और उसके बाद आ जाएगा संडे और पाँच अप्रैल लास्ट डेट ऑफ एडमिशन, तो थोड़ा तो डिले हो रहा है। एनीवे, कब होगा डेट मैंने आपको बता दिया, एक्सपेक्टेड है, तो आप बिल्कुल अपडेटेड रहिए सी जी डी एम ई की वेबसाइट से। आप इसको पहले हम कहते थे कि सुबह शाम देखा करिए, अब इसको हर घंटे आप वॉच करिए, आप प्रॉपर वॉच करिए सी जी डी एम ई की वेबसाइट पे, सारी इन्फॉर्मेशन और नोटिफिकेशन आपको वहाँ पे मिलेंगे। कहाँ होगा मोस्ट प्रोबेबल, ठीक है, ये ऑफलाइन होगा। कैसे होगा ये तो मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ कि ये ऑफलाइन होने वाला है। ठीक है, ऑफलाइन दैट मीन्स कि you have to be present there, आपको वहाँ पे आना पड़ेगा और आपको मॉपअप राउंड अटेंड करना पड़ेगा। ठीक है, होगा कहाँ पर ये, तो ये होता है Pandit J N M medical college. यदि जगह चेंज ना करें तो 99.99% मैं श्योर हूँ कि ये पंडित जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज रायपुर में होगा। ठीक है, रायपुर में होगा, अब जो कि रेलवे स्टेशन से तकरीबन एक डेढ़ किलोमीटर दूर है। तो ये साइट हो गया, कैसे होगा, डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायर्ड होंगे स्क्रूटनी और एडमिशन के लिए हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। अब मॉपअप राउंड के साथ ही साथ आपको एडमिशन भी लेना पड़ेगा, मतलब जिनको मॉपअप राउंड में अलॉटमेंट होता है उसको at the same time admission भी लेना पड़ेगा। उसके तुरंत बाद एक और राउंड बचा हुआ था अकॉर्डिंग टू एनएमसी या according to NTA, stray vacancy round. तो जैसे ही मॉपअप राउंड कंप्लीट होगा तो stray vacancy round college level पे होता है। इसके बाद भी यदि सीटें खाली रह जाती हैं तो वो सीटें कॉलेज को दे दी जाती हैं और कॉलेज फिर अपने लेवल पे उसमें एडमिशन लेगा। अब इस मॉपअप राउंड में सिर्फ एमबीबीएस को ही कंसिडर किया गया है, चाहे वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हो, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हो। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में बाहर के स्टूडेंट, जो छत्तीसगढ़ के बाहर के स्टूडेंट हैं, जो नॉन डोमिसाइल हैं, दे कैन ऑल्सो पार्टिसिपेट, तो उनको भी मॉपअप राउंड के लिए आना पड़ेगा। तो I suggest कि आप अपना अरेंजमेंट रख लीजिए। सी जी डी एम ई ने कुछ इस प्रकार से व्यवस्था की है टाइम की कि आपके पास खुद का अपना हेलीकॉप्टर या हवाई जहाज़ होना चाहिए। तो आप देख लीजिए कि आप कैसे आएंगे, किस मेथड से आएंगे।
इज़ दैट मेरे ख्याल से ये क्लियर है, आप इसको अटेम्प्ट करिए। और देन यदि आपको लगता है कि इस वर्ष आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है तो आप ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, आपको डेफिनेटली इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। ये जो कोर्सेज हैं, क्रैश कोर्स है या Dropper batch का कोर्स है, ये ऑफलाइन मोड में होता है, क्लासरूम प्रोग्राम है और यहाँ पे RxAcademy में, ठीक है। इसके लिए आपको कांटेक्ट कहाँ करना है क्रैश कोर्स के लिए, आप 7509306807 इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी एड्रेस डिटेल वगैरह मैं आपको कमेंट में या डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप देखकर संपर्क कर सकते हैं। समय काफ़ी है एक तरह से देखा जाए तो। हम लोग और भी डिस्कस करेंगे कि 17 जुलाई से पहले हमारा प्रिपरेशन मेथड, प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। एक बात का आपको और ध्यान रखना है, अभी हालांकि एनटीए ने NEET 2022 के लिए फॉर्म रिलीज़ नहीं किया है या ऑफिशियल डेट नहीं दिया है, लेकिन सभी बच्चे इस बात का ध्यान रखेंगे कि हड़बड़ी में गड़बड़ी नहीं करना है। बिल्कुल आराम से पूरे ब्रोशर को, पूरे प्रॉस्पेक्टस को पढ़ लीजिएगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देख लीजिएगा। हम यहाँ पे चैनल में भी आपको एक्सप्लेन करेंगे, तो थोड़ा वेट करिएगा, जैसे ही समय मिलता है मैं आपको चैनल पे सारी चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ, थोड़ा इंतजार करिएगा और देख लीजिएगा कि दूसरे क्या गलती कर रहे हैं, क्योंकि जब ये फॉर्म सबमिट करते हो तो ये लॉन्ग टर्म काम आता है। एग्जाम देने के साथ साथ में जब आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते हो और यहाँ पे गई, यहाँ पे की गई गलतियों के कारण आपको दिक्कतें फ्यूचर में हो सकती हैं। इसलिए कोशिश करिए कि एररलेस है ना, कोई भी प्रकार की त्रुटि आपको फॉर्म के सबमिशन में ना हो। बहुत सारी बातें मैंने आपसे की बहुत शॉर्टकट में, तो थोड़ा सा ध्यान रखिए। यदि आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, अभी तक आपने ऑनलाइन स्टडी किया है और आपको बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं देखने को मिला है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी कंप्लीट एक ही जगह पे, एक ही स्थान पे, और ये इस प्रिपरेशन के लिए सबसे बेस्ट प्लेस आपको मिल जाएगा, या फिर एक बेस्ट मेथड आपको बताया जाएगा। प्रॉपर गाइडेंस भी मिलने वाला है आपको इसमें कि कैसे आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चाहिए, किस तरीके से आपका स्ट्रेटेजी होना चाहिए, क्या आपका माइंड सेटअप होना चाहिए, क्या आपका गोल होना चाहिए, ठीक है। लाइक फॉर एग्जांपल हम सीधे सीधे कहते हैं कि भाई हर कैटेगरी के स्टूडेंट का अपना अपना गोल होता है। जनरल हो, अगर एसटी है, एससी है, ओबीसी है, या फिर किसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करता है, है ना। तो इसका आप एक गोल डिसाइड कर सकते हैं, कितने मार्क्स का क्या कट ऑफ जा रहा है। तो सबसे पहले आप अपने सिलेक्शन के बारे में सोचिए और फिर उसके बाद रैंक इंप्रूवमेंट के बारे में सोचिए। तो ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल से। So that's all for this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.